हेलो नमस्कार मेरे साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Class 12th Geography के महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर बताने वाले हैं। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आपके Bihar Board एग्जाम में जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आप उसको आसानी से लिख पाएंगे। इसलिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। इसमें जितना भी क्वेश्चन दिया गया है ये Bihar Board एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें सभी क्वेश्चन गैस किया हुआ है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। चलिए फास्ट में इसके सभी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो प्रथम क्वेश्चन है कि भू निम्नीकरण से आप क्या समझते हैं। भू निम्नीकरण से आप क्या समझते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर कैसे लिखेंगे? तो इसका आंसर लिखेंगे कि भू निम्नीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें भूमि खेती के अयोग्य बनती है। भूमि संसाधनों का निम्नीकरण सिंचाई और कृषि विकास की दोषपूर्ण नीतियों से उत्पन्न हुई समस्याओं में से एक गंभीर समस्या है। यह गंभीर समस्या इसलिए है क्योंकि इससे मृदा उर्वरता क्षीण हो सकती है। कृषि भूमि का एक बड़ा भाग जलाक्रांतता, लवणता तथा मृदा क्षारता के कारण बंजर हो चुका है। अभी तक लवणता व क्षारता से लगभग 80 लाख हेक्टेयर भूमि कुप्रभावित हो चुकी है। देश की अन्य 70 लाख हेक्टेयर भूमि जलक्रांतता के कारण अपनी उर्वरता खो चुकी है। कीटनाशक रसायनों के अत्यधिक प्रयोग से मृदा परिच्छेदिका में जहरीले तत्व का सांद्रण हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या परिवर्तन के कम से कम दो घटकों की व्याख्या कीजिए। तो जनसंख्या परिवर्तन के दो घटक निम्नलिखित हैं। प्रथम लिखेंगे अशोधित जनसंख्या जन्म दर, दूसरा लिखेंगे अशोधित मृत्यु दर। तो अशो-, अशोधित जन्म दर क्या है? तो अशोधित जन्म दर को प्रति हजार स्त्रियों द्वारा जन्म दिए गए जीवित बच्चों के रूप में व्यक्त किया जाता है। इसकी गणना इस प्रकार की जाती है। अशोधित जन्म दर बराबर किसी वर्ष विशेष में जीवित जन्म बट्टे उस वर्ष के मध्य में अनुमानित जनसंख्या गुना एक सौ। नेक्स्ट है कि अशोधित मृत्यु दर क्या है। आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि अशोधित मृत्यु दर क्या है और अशोधित जन्म दर क्या है, या इन दोनों में क्या-क्या अंतर है। तो अगर आप इसके परिभाषा को याद रखेंगे तो इसका दोनों का अंतर भी आप अच्छे से लिख पाएंगे। तो इसको, इसको देंगे, लिखेंगे कि अशोधित मृत्यु दर किसी क्षेत्र में मृत्यु दर को मापने की एक सरल विधि है। अशोधित मृत्यु दर को किसी क्षेत्र विशेष में किसी वर्ष के दौरान प्रति हजार जनसंख्या के पीछे मृतकों की संख्या के रूप में अभिव्यक्त किया जाता है।
अशोधित मृत्यु दर की गणना इस प्रकार की जाती है। अशोधित मृत्यु दर बराबर होता है किसी वर्ष विशेष में मृतकों की संख्या बट्टे उस वर्ष के मध्य में अनुमानित जनसंख्या गुना एक हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कच्चे माल के आधार पर उद्योगों को वर्गीकृत करें। कच्चे माल के आधार पर इसका आंसर लिखेंगे कि या कच्चे माल के आधार पर वर्गीकरण निम्न है। प्रथम में क्या है? कृषि आधारित उद्योग, दूसरा है वन आधारित उद्योग, तीसरा है धातु अथवा खनिज आधारित उद्योग। तो इसके विषय में थोड़ा सा जान ले कि आखिर ये कृषि आधारित उद्योग क्या है। तो इन उद्योग में कच्चे माल के रूप में कृषि पदार्थों का प्रयोग किया जाता है, जैसे वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग। नेक्स्ट है कि वन आधारित उद्योग क्या है। इन उद्योगों में कच्चे माल के रूप में वन उत्पादों का प्रयोग है, जैसे कागज हो गया, कागज उद्योग, फर्नीचर उद्योग इत्यादि। नेक्स्ट है धातु अथवा खनिज आधारित उद्योग क्या है। ये उद्योग कच्चे माल के लिए खनिजों पर आधारित होते हैं, जैसे लोहा तथा इस्पात उद्योग। नेक्स्ट है कि कृषि योग्य व्यर्थ भूमि से आप क्या समझते हैं। तो इसका आंसर लिखेंगे कि कृषि योग्य वह भूमि जिस पर दो से पाँच वर्ष पहले कृषि की जाती थी, परंतु अब इस भूमि पर कृषि नहीं की जाती, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि कहलाती है। इस भूमि पर यदि निरंतर कृषि की जाए तो भूमि की उपजाऊ शक्ति कम हो जाती है और ऐसी भूमि पर आधारित करना और ऐसी भूमि पर कृषि करना आर्थिक दृष्टि से लाभदायक नहीं रहता। भूमि उद्धार तकनीक द्वारा इसे सुधार कर कृषि योग्य बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास किसे कहते हैं। चार मानव विकास सूचकांक अथवा घटकों को लिखे। तो इसका आंसर लिखेंगे कि लोगों के लिए विकल्प को बढ़ाना तथा जन कल्याण के स्तर को ऊंचा उठाना ही मानव विकास है। आर्थिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक विकास जन कल्याण के प्रमुख पक्ष है। जन कल्याण से तात्पर्य मानव की चाहते जैसे दीर्घ और स्वस्थ जीवन, शिक्षा द्वारा ज्ञान प्राप्ति तथा रहन सहन के उच्च स्तर से है। मानव विकास सूचकांक है प्रथम दीर्घ जीवित, दूसरा है ज्ञान, तीसरा है उच्च जीवन स्तर तथा चौथा है स्वास्थ्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊर्जा के नवीकरणित नवीनीकृत तथा अनवीनीकृत साधनों में अंतर करे। तो इसका आंसर लिखेंगे कि ऊर्जा के नवीनीकृत और अनवीनीकृत संसाधन में निम्न अंतर है। प्रथम है कि नवीनीकृत साधन, ऐसे ही लिखना है आपको खांचा बना करके, क्योंकि इस टाइप से अगर आप लिखेंगे तो आपका मार्क अच्छा आएगा।
तो प्रथम में लिखेंगे नवीनीकृत संसाधन में कि ये समाप्त होने वाले संसाधन नहीं है, जबकि अनवीनीकृत संसाधन समाप्त होने वाले साधन है। दूसरा पॉइंट लिखेंगे कि इन इन साधनों से प्रदूषण नहीं होता है, किसमें? नवीनीकृत साधन में, जबकि अनवीनीकृत में प्रदूषण होता है। तीसरा पॉइंट लिखेंगे कि इसका उपयोग शहरों में अधिक होता है और अब अनवीनीकृत में लिखेंगे कि ये ग्रामीण क्षेत्रों में उपयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्तन और प्रोताश्रय के बीच अंतर स्पष्ट करें। तो लिखेंगे प्रोताश्रय तटवर्ती समुद्र जल का वह क्षेत्र जो खुले सागर से सुरक्षित रहता है। ऐसे क्षेत्रों में जहाज लंगर डालते हैं तथा समुद्री तूफानों से सुरक्षित रहते हैं। प्रोताश्रय दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम। अब पत्तन में क्या है कि प्रोताश्रय सहित नगर को पत्तन कहते हैं। पत्तन में गोदी, घाट आदि होते हैं जिनके सहारे जहाज आकर वैसे ही रुकते हैं जैसे रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर आके रुकती है। गोदियों और घाट पर सामान और यात्रियों को जहाज़ों में चढ़ाया और उतारा जाता है। यहाँ सामान के सुरक्षित भंडार के लिए गोदाम बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव भूगोल के कुछ उप क्षेत्रों के नाम बताएं। मानव भूगोल के कुछ उप क्षेत्रों के नाम बताएं। तो प्रथम लिखिए मानव भूगोल के उपक्षेत्र निम्नलिखित है। प्रथम है व्यवहारवादी भूगोल, दूसरा है सामाजिक कल्याण का भूगोल, तीसरा लिखेंगे अवकाश का भूगोल, चौथा लिखेंगे सांस्कृतिक भूगोल, पांचवा लिखेंगे लिंग भूगोल, छठा लिखेंगे ऐतिहासिक भूगोल, सातवां लिखेंगे चिकित्सा भूगोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापार संतुलन से क्या तात्पर्य है? इसका आंसर लिखेंगे कि व्यापार संतुलन में प्रत्येक देश कम या अधिक मात्रा में वस्तुओं का आयात निर्यात करता है। वस्तुओं के आयात निर्यात का अंतर व्यापार संतुलन कहलाता है। यदि किसी देश में निर्यात की जाने वाली वस्तुओं का मूल्य आयात की जाने वाली वस्तुओं के मूल्य से अधिक है तो वह अनुकूल व्यापार का संतुलन कहलाता है। जबकि निर्यात की जाने वाली वस्तुओं की कीमत आयात की जाने वाली वस्तुओं के मूल्य में कम है तो प्रतिकूल व्यापार संतुलन या विलोम व्यापार संतुलन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व में जनसंख्या के वितरण, विश्व में जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों को बताएं। तो लिखेंगे विश्व जनसंख्या के वितरण और घनत्व के प्रमुख कारक निम्नलिखित है। प्रथम स्थिति में क्या है कि किसी देश की स्थिति का प्रभाव वहां से दूसरे देशों से संबंधों पर परिवहन और व्यापार तथा मानव पर होता है। संसार की लगभग 75% जनसंख्या महासागरों और समुद्रों की तट समीपस्थ सीमा पेटियों में निवास करती है। दूसरा लिखेंगे जलवायु। जनसंख्या वितरण पर जलवायु का प्रभाव सबसे अधिक होता है। संसार के सबसे अधिक बसे हुए प्रदेश मानसूनी जलवायु तथा समशीतोष्ण जलवायु के प्रदेश हैं। तीसरा लिखेंगे भूमि की बनावट। मैदानी भागों में भूमि समतल होती है और वहाँ खेती करने को भूमि तथा सिंचाई, परिवहन और व्यापार की सुविधा होती है। इसी कारण मैदान बहुत सघन आबाद होते हैं। नेक्स्ट लिखेंगे जलपूर्ति। मनुष्य की जैविक आवश्यकताओं में जल का स्थान भोजन से भी पहले है। यद्यपि सामान्यतः जल भोजन के साथ ही सम्मिलित कर दिया जाता है। और पांचवा पॉइंट है मिट्टियाँ। जनसंख्या का मुख्य आधार भोजन है। संसार के सभी मनुष्य का भोजन शाकाहारी और मांसाहारी प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष रूप से मिट्टी से ही प्राप्त होता है। इसलिए उपजाऊ मिट्टी वाले प्रदेशों में जनसंख्या बहुत सघन है। देखिए आपको याद कैसे करना है, सबसे पहले आपको क्वेश्चन को अच्छा से समझना है। अगर आप क्वेश्चन को अच्छे से समझ जाते हैं तो आंसर आपको लिखने में आसानी होगा। क्या कहते हैं इसमें कि विश्व में जनसंख्या के वितरण, यानी कि विश्व में जो जनसंख्या है, जो उसका फैलाव होता है, वितरण और घनत्व को प्रभावित करने वाले, यानी कि उसका कारण क्या है, क्या वजह है, है ना। जनसंख्या वितरण को प्रभावित और घनत्व को प्रभावित करने वाले कारकों को बताएं। तो सबसे पहले आपको इसका स्थिति, मेन मेन पॉइंट याद करना है, स्थिति, दूसरा जलवायु, तीसरा भूमि की बनावट और चौथा जलपूर्ति और पांचवा क्या है, मिट्टी, मिट्टियां। अगर आपको ये पांच पॉइंट याद हो गया तो आप इसके विषय में जितना भी कुछ जानते हैं कम से कम दो लाइन आपको लिख देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास क्यों आवश्यक है, व्याख्या कीजिए। मानव विकास क्यों आवश्यक है, व्याख्या कीजिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास क्यों आवश्यक है, व्याख्या कीजिए। तो इसका आंसर लिखेंगे कि पाल एस्टी पाल एस्टीटन के अनुसार निम्नलिखित कारणों से मानव विकास आवश्यक है। प्रथम क्या है, विकास की सभी प्रक्रियाओं का अंतिम उद्देश्य मानवीय दशाओं को सुधारना है। दूसरा लिखेंगे कि मानव विकास उच्चतर उत्पादकता का साधन है। कुशल और सुस्पष्ट सुस्पष्ट श्रमिक अधिक उत्पादन करने में सहायक होते हैं। तीसरा पॉइंट लिखेंगे कि मानव विकास मानवीय प्रजनन की गति धीमी करके परिवार के आकार को छोटा करने में मदद करता है। चौथा पॉइंट लिखेंगे कि मानव विकास भौतिक पर्यावरण हितैषी भी है। पांचवा लिखेंगे कि सुधरी मानवीय दशाएं तथा घटी गरीबी मिलकर स्वस्थ तथा सभ्य समाज के निर्माण में योगदान करती है। छठा पॉइंट लिखेंगे कि मानव विकास सामाजिक अशांति को कम करने तथा राजनीतिक स्थिरता को बढ़ाने में सहायक हो सकता है। अतः मानव विकास की संकल्पना केवल अर्थव्यवस्था के विकास से संबंधित न होकर में संपूर्ण विकास से संबंधित है। देखिए आपको जो है ना दो तीन पॉइंट आपको याद करना है, उसके बाद फिर अपन अपने मन से लिखेंगे। नेक्स्ट, हम ये नहीं कहते कि आपको पूरा लाइन बाय लाइन याद करना है। देखिए आपको अच्छे से समझना है और अपने थॉट प्रोसेस से इसको लिखना है। इसलिए आप लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन को देखें और अपने से आंसर लिखने का प्रयास करें। एक बार नहीं तो दो बार तीन बार करके आप वीडियो को देखें, अच्छे ध्यान से सुने और उसके बाद आप अपने क्वेश्चन को लिखा करें, क्योंकि आप जितना लिखोगे उतना आप अच्छे मार्क लाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के चार प्रमुख नाभिकीय ऊर्जा केंद्र के नाम लिखिए। तो इसका आंसर लिखेंगे कि भारत के चार प्रमुख नाभिकीय ऊर्जा केंद्र के नाम निम्न है। प्रथम है तारापुर जो महाराष्ट्र में है, दूसरा है रावत भाटा परमाणु ऊर्जा केंद्र जो राजस्थान में है, तीसरा है कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र जो तमिलनाडु में है, और चौथा है नरोरा परमाणु ऊर्जा केंद्र जो उत्तर प्रदेश में है। देखिए आपके Bihar Board एग्जाम में कई बार पूछा गया है क्वेश्चन कि तारापुर कहाँ है, तो ये महाराष्ट्र में है। रावत भाटा परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थित है? राजस्थान में। कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ है? तो तमिलनाडु में। और नरोरा परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में है। इसको आपको ध्यान से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के चार प्रमुख लौह इस्पात उद्योग केंद्र के नाम लिखिए। इसका आंसर लिखेंगे भारत के चार प्रमुख लौह इस्पात उद्योग केंद्र निम्नलिखित है। प्रथम लिखेंगे टाटा लोहा और इस्पात कंपनी, जिसको हम टिस्को कहते हैं, जो जमशेदपुर में है। नेक्स्ट है कि भारतीय लोहा तथा इस्पात कंपनी बर्नपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राउरकेला इस्पात कारखाना, ये क्या है? राउरकेला में। और चौथा है भिलाई इस्पात कारखाना भिलाई। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव विकास क्या है? मानव विकास क्या है तो कैसे लिखेंगे? इसका आंसर लिखेंगे मानव विकास मानविकी शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाओं तथा सशक्तिकरण के अवसरों में वृद्धि की प्रक्रिया है। विकास का अर्थ केवल धन व संपत्ति का विस्तार नहीं, बल्कि धन व संपत्ति द्वारा मानव का समग्र विकास है। विकास तभी होता है जब गुणवत्ता में सकारात्मक परिवर्तन होता है। यदि किसी नगर की जनसंख्या में वृद्धि एक लाख से बढ़कर किसी निश्चित समय में दो लाख हो जाती है तो हम समझेंगे कि नगर की वृद्धि हो गई है। यदि मकान तथा अन्य सुविधाएं वही हैं तो विकास नहीं मान, माना जाएगा। मानव विकास का उद्देश्य है राजनीतिक स्वतंत्रता, आत्मनिर्भरता तथा स्वाभिमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो चतुर्थक आर्थिक क्रियाओं का उल्लेख कीजिए। इसका आंसर लिखेंगे कि चतुर्थ क्रिया क्रियाओं से तात्पर्य उन उच्च बौद्धिक व्यवसायों से है जिसका दायित्व चिंतन, शोध और विकास के लिए नए विचार से है। चतुर्थ सेवाओं में से कुछ निम्नलिखित है, जैसे सूचना का संग्रह, उत्पाद और प्रकीर्णन अथवा सूचना का उत्पादन। चतुर्थ सेवाएं अनुसंधान और विकास का पर केंद्रित होते हैं और विशिष्टीकृत ज्ञान, प्रौद्योगिकी कुशलता और प्रशासकीय सामर्थ्य से संबद्ध सेवाओं के उन्नत नमूने के रूप में देखे जाते हैं। चतुर्थ सेवाएं उन्नत बौद्धिक व्यवसाय से संबंधित है जिनमें लोगों के एक विशिष्ट वर्ग हैं जिसका लक्षण उच्च वेतनमान और पदोन्नति के अवसरों के साथ साथ बहुत अधिक गतिमान होना है। ये शिक्षा, सूचना, शोध तथा विकास की सेवाओं का भी एक भिन्न वर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीवन निर्वाहक कृषि की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। इसका आंसर लिखेंगे कि जीवन निर्वाहक कृषि की दो विशेषताएं निम्नलिखित है। प्रथम, इस प्रकार की कृषि उन क्षेत्रों में की जाती है जहां भूमि पर जनसंख्या का दबाव अधिक होता है। दूसरा लिखेंगे कि यह श्रम गहन खेती होती है जहां अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेशों और सिंचाई का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिंग संरचना से आप क्या समझते हैं। इसका आंसर लिखेंगे कि लिंग संरचना का अभिप्राय विभिन्न आयु वर्गों में स्त्रियों और पुरुषों की जनसंख्या से है। लिंग संरचना को आयु लिंग पिरामिड द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। विश्व की जनसंख्या में पंद्रह वर्षों से कम उम्र के लोगों का प्रतिशत अधिक है। इसमें लिंग संरचना एक हजार पुरुषों में नौ सौ नब्बे स्त्रियां हैं। कहीं कहीं स्त्रियों की संख्या कुल जनसंख्या के बराबर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुख्य श्रमिक और सीमांत श्रमिक में अंतर स्पष्ट करें। तो इसका आंसर लिखेंगे कि मुख्य श्रमिक वह व्यक्ति है, मुख्य श्रमिक वह व्यक्ति है जो एक वर्ष में कम से कम एक सौ तिरासी दिन काम करता है, जबकि सीमांत श्रमिक वह व्यक्ति है जो एक वर्ष में एक सौ तिरासी दिन से कम काम करता है। नेक्स्ट है कि स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग पर टिप्पणी लिखे। स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग पर टिप्पणी लिखे। तो लिखेंगे कि राष्ट्रीय महामार्ग परियोजना के अंतर्गत सड़कों के विकास की एक महत्वाकांक्षी योजना बनाई गई है। इसे 2 जनवरी 1999 में शुरू किया गया था और यह सड़कों को सुधारने की सबसे बड़ी योजनाओं में से एक है। इन राजमार्गों परियोजनाओं के निर्माण का दायित्व भारत के राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण का है। इसके निम्नलिखित दो घटक है। प्रथम चरण में क्या है? स्वर्ण चतुष्कोण। दूसरा प्रथम में क्या है? स्वर्ण चतुष्कोण चतुष्कोण। इस चरण में दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, दिल्ली को छह गलियों वाले परम राजमार्गों द्वारा जोड़ा जाएगा। इसकी कुल लंबाई अंठावन छियालीस किलोमीटर है, जिसमें से तेरह सौ छियासी किलोमीटर लंबी सड़कें पर काम पूरा हो चुका है। स्वर्णिम चतुष्कोण की दिल्ली मुंबई भुजा 1419 किलोमीटर, मुंबई चेन्नई भुजा 1290 किलोमीटर, चेन्नई कोलकाता भुजा सोलह सौ चौरासी किलोमीटर तथा कोलकाता दिल्ली भुजा चौदह सौ तिरपन किलोमीटर है। इस प्रकार चेन्नई कोलकाता भुजा की लंबाई सबसे अधिक है। अब दूसरा चरण में क्या है कि श्रीनगर को कन्याकुमारी, श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ने वाला उत्तर दक्षिण गलियारा तथा सिलचर को पोरबंदर से जोड़ने वाला पूर्व पश्चिम गलियारा। इस चरण में सड़कों की कुल लंबाई तिहत्तर सौ किलोमीटर है, जिसमें से उत्तर दक्षिण गलियारा चार हजार किलोमीटर लंबा तथा पूर्व पश्चिम गलियारा तीन हजार तीन सौ किलोमीटर लंबा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल परिवहन के क्या लाभ हैं।
इसका आंसर लिखेंगे कि जल परिवहन के निम्नलिखित लाभ है। प्रथम, परिवहन का सस्ता साधन। दूसरा, सामानों की सुरक्षा। तीसरा, कम निर्माण लागत। चौथा, रख रखाव में कम व्यय। पांचवा है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु प्रदूषण के प्रमुख स्रोतों का वर्णन कीजिए। तो इसका आंसर लिखेंगे कि वायु प्रदूषण के प्रमुख स्रोत निम्नलिखित है। प्रथम है उद्योग, दूसरा है मोटर वाहन, तीसरा है ताप बिजली घर, चौथा है शहरी कचरा, पांचवा है खाद्यान्नों से निकली धूल। तो अब क्या है उद्योग, क्या है उद्योग से निकलने वाला धुआं वायु प्रदूषण का प्रमुख कारण है। जहरीली गैस, रख राख आदि वायुमंडल में मिल जाती है। दूसरा कारण है मोटर वाहन। बड़े नगरों में वायु प्रदूषण का 50 से 60 प्रतिशत सड़क पर चलने वाले वाहनों से होता है। नेक्स्ट है कि ताप बिजली घर, इनसे बहुत धुआं और राख निकलती है। उदाहरण के लिए 500 मेगावाट के ताप बिजली घर से प्रतिदिन धुएं के साथ साथ 2000 टन राख निकलती है। नेक्स्ट है शहरी कचरा। नगरों और महानगरों से प्रतिदिन लाखों टन कचरा निकलता है। इस कचरे का निपटान खर्चीला और असाध्य है, परिणाम स्वरूप प्रदूषण फैलता है। नेक्स्ट है कि खदानों से निकली धूल। खदानों से निकली धूल, पत्थर की खानों अथवा अन्य खानों से भारी मात्रा में धूल निकलकर वायुमंडल में फैलकर वायु को प्रदूषित करती है। तो my dear student, हमने Most Important 21 Subjective Question को सॉल्व किए हैं। अब इससे आगे का हम इसके पार्ट टू में बताएंगे। बाकी आपको ये वीडियो अभी तक में कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी आपने अभी तक में जितने भी क्वेश्चन पढ़े हैं ना, उसको खुद से लिखने का प्रयास करें। आप जितना अभी से लिखे लिखने पर ध्यान देंगे, जितना आप अपना दिमाग माइंड सेट करके अभी आप लिखेंगे, उतना अच्छा आपका रिजल्ट आएगा। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।